ये घ गाये तो सुनलिए तो अज मेरे यह क्रेड गर्द करा है इंस्पायर लोक अगर घाल थोड़ जूलरी आप तो अनुछ कर रहा हूं तो इतना सारा मैने अफर्ट तो नहीं करा है लेकिन इस वीडियो को बनाने के लिए थोड़ी बहुत ही खुबसूरूत थी तो इसलिए अपने ही दुपटे को या फिर अपनी ही शादी के जोड़े को भी इतना कंपेट नहीं करना है तो इतना मिच्ज़ का कर सकते हैं इतना ही लायक 내가 करना है और बहुत ही लायक मेक अपने करा है बहुत ही आइसे मेक उओ ही यूरी गड़र तो तो नहीं करना कि क्या नहीं है तो थोड़ी बहुत जो है उनके इंस्पार लुक से थोड़ी बहुत मैश करती है तो आप इस चीज़ कर सकते हो अब किसी में शादी पार्टी में वगएरा और अगर आपको यह लुक पसंद आया तो इसे लाइक करें करें कमेंट करने ना भूले और नेक्स्ट वीडियो जो जो कि मैंने इतना यूज करा थोड़ा बहुत ही रहा गया है तो यह जो करने वाली हूं डॉटिंगी का सूपर मेट मॉस्टराइजर जो कि आपके फेसे बहुत अच्छा सा गलो देता है और साथी साथी बहुत ही मैट है जो कि लगाने के बाद बिल्कुल मैट हो जाता है जो कि आपको तो यह मेटा बहुत ही जाता अच्कल फेवर्ट हो गया और सबसे जाता इंपर्टन लगता है मुझे है जैकरीन का यह प्राइमर जो कि बहुत ही स्मूथ है और आपके पोर्स को एकदम से एकदम हाइट कर देता बहुत ही अच्छा प्राइमर है और यह सबसे पहले में यूज करने वाली हूँ यह और इंज करते हैं पूरा कलरेक्टर में अपने फेस पर अच्छे से हाइड हो गया है मेरा और यह त्री में डाक सर्कल डाक स्पोर्स सब हाइड हो जुके हैं और इंसाइड की ही किट मैंने लीथी और परपल.com से मैंने माग वा अच्छा कासा मिल जागा लेकिन इसके तीन वेरिंट अभी हाया है तो मुझे लगता है कि इसे यूज कर लेना चाहिए हमें तो थोड़ा से से फांडेशन में लेने वाली हूँ उसका फिसिक नेडा का यह बेकब फिक्सर नेक्समस करने वाली हूँ मेरी दिनका यह निका यह नेक्समस करने वाली हूँ इंसाइड का यह बनाना पॉडर जब्स होड़ा सा अलक से निकाल के ताम कि अच्छन की आइशेडो केट और सबसे पहले जो कलर में लेने वाली हो पीच कलर अच्छा पर अच्छा लेकिन में बहुत ही लाइट सा लाइनर यूज करने वाली हूं क्योंकि यह क्यारा ने बहुत ही लाइट मेकप करा है पर नगे हैं लाइस में हल्का से एक विंग निकाले बस इतना ही ताकि आपकी आइस को थोड़ास शारप लगे जो आपकी जो लाइनर है व आपकी आइलैस के पास ही होनी चाहिए बस इतना ही उसकने वाली हूं लॉरे पैरिस का ये मशकारा जो कि मेरा कुछ टाइम से बहुत ही जादा फेवरिट होगा हर वीटियो में इसको यूज़ करती है तो एक ये दो स्टुप में बहुत अच्छे से काम कर देता है ये आइब्रो फीलर और जो कि मैं हमेशा से ब्राउन शेड यूज़ करती हूं जो इस तरीके से है बहुत ही लाइट है कि अगर आपके ब्लैक बाल है और ब्लैक के आइब्रो कर लोगे तो बहुत ही जाता बेकार हो जाता है तो इतना ज़रा डाक लगता हो देखने में भी अच् आपका आइस पर थोड़ा से लुक अच्छा है और जिसकी गोल भी आइब्रो है ना तो आप डिफिरेंट देख सकते हैं इस तरीके से मुझे इस तरह के आइब्रो बहुत बहुत पसंद है कि कभी होता हमेशा ही का मीजी सेट नहीं रहती है कभी गोल हो जाती है कभी करवा लेते हैं शाम को और फिर ध्यान देते हैं अगले दिन याद आता है कि आइब्रो हमारी खराग हो गई है तो मैं बहुत ही थोड़ा से लेने वाली हूं इतना सा इसमें से बच जाएगा कि यह बहुत ही थोड़ा से पर अच्छा काम कर देता है तो वही यूज तो और इसमें थोड़ा से इसको रब कर लीजिए और जहां आपको लागाना है जैसे कि इस पर ज्यादा ब्लेंड करने की जोरत नहीं पड़े कि बहुत ही क्रीमी है यह बहुत जल्दी से ब्लेंड भी हो जाता है इस तरीके से जो क्रीमी ब्लश होते हैं बहुत जल्दी से लग जाता है बहुत जल्दी स्पैड हो जाता है इतना सारा बच भी जाता है अमेशा मेरा इस यह व्यादा ब्लश हमेशा यह रहता है यह थोड़ा सा लगात हूँ लेकिन बहुत जादा बच जाता है क्योंकि इसमें इतने से बहुत कम नेना पड़ता है क्योंकि यह पंपम में होता है तो थोड़ा सा निकाल दी ज्यादा कि ज्यादा निकल गया है तो कोई बात इसको बार में उसकर लेना अगर आप लग सकते हैं तो थोड़ा स्टोर करके पर मेरे लिए वेस्टी हो जाता है और इतना यह ब्रश हलका सा यूज करूँगी क्या कि बहुत ज्यादा मज़े यूज नहीं करना है इसको उसकरने वाली हूँ यह शिमर पिंक कलर की लिप्स्टिक जो कि यह दोनों एक ही फॉर्म में है इस तरीके से और बहुत ही अच्छा बहुत ही सुंदर कलर है बहुत ही मैट कलर है तो आप इन दो यह तीन मेल के बाद भी आपको यह हटेगा नी तो यह कलर एक्शली मुझे बहुत अच्छा लगा और जो कियार ने थोड़ा सा पिंकिश कलर और पीच कलर का थोड़ा सा लगा था अच्छली वह उसी तरीके का कलर तो मेरे पास नहीं है लेकिन हाँ थोड़ा सा डाक पिंक है अ अ अ मैंगा में ने कंपलीट हो जुका है मैं ड्रेसर पो कराती हूं करेट किया है कियार दोवानी का मैरेश लूप कि मैंने बहुत कम प्रोड़क्स यूज कर रधे और बहुत सारे प्रोड़क्स मेरे पास नहीं है लेकिन जो था उसी में करने की मैंने कोशिश करी थी और इतना मीनिमम मेक अप लुक बहुत सही रहता है आजकल यहीं लूप प्रोड़क्स मेरे पास प्रियुक बीड़कु है और बबट फ इसे नहीं बास तो नहीं लेकिन जोही मैंने मगवाई थी मैंने यह मुष्य के बाद में करेट करूं लूप को कि अगर बेसिक जो होता है हमारा मेकप से इंस्पायर लुक होता है जरूरी नहीं है कि पास जो जोल्री पर्चेस करने इतनी महेंगी ऐसा नहीं है हम उनको नहीं वीट कर सकते हैं लेकिन आपके पास जितना भी प्रोटक्ट है इतने भी जोल्री है आप उसमें से करने की कोशिश कर सकते हैं जो कि मैंने भी इतना ही कोशिश करती है बहुत एक्स्ट्रा मैंने नहीं यूज कर रहा है और जो मेड़ पास था मैंने उसी में करने की कोशिश करी है होप आप लोग के लिग पसंद आया होकर पसंद आया तो उसे लाइक करें शेयर करें कमुंड करना ना मूले थेंक यू